A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education पे और Education key86 के इस प्लेटफॉर्म पे। ये खबर है उन छात्रों के लिए जिन्होंने बिहार एसएससी का ऑफिशियल अपडेट देखा होगा। जी हाँ, ये अपडेट है उनका जिनको कि विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस का वैकेंसी से मतलब है। पद का नाम है उर्दू अनुवादक, जिसका कि प्रारंभिक परीक्षा लिया गया था दोस्तों फरवरी महीने में ही। अब उसका रिजल्ट फाइनल दे दिया गया है। जिन छात्रों ने इसका एग्ज़ाम दिया था उनमें आपको बता दें कि 5000 से भी ज़्यादा छात्रों को यहाँ पर मुख्य परीक्षा में शामिल किया गया है। चलिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे लेकर चलते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पे अगर आप हमारे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेंगे। साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का Notification आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। लगातार इसके पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से, तो आप इस चैनल को अपडेट करिए और लगातार नई वैकेंसीज़ के अपडेट के लिए भी आप हमारे चैनल को देख सकते हैं। तो बेल आइकन दबा लीजिएगा ज़रूर से ज़रूर, ताकि आपके मोबाइल तक पहला Notification जा सके। आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक हमने चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में दे रखा है, यहाँ से आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम पे क्या होता है, कोई वीडियो का Notification अगर नहीं जाता है तो हम आपको ये Notification वहाँ शेयर कर देते हैं। और ये दूसरा टेलीग्राम का जो लिंक है ये उन छात्रों के लिए है जो कि Quiz करना चाहते हैं बिहार की परीक्षाओं के लिए। तो आप लोगों को YT Education Bihar Daroga BPSC का यहाँ पे आप Quiz कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग अपनी तैयारी में हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमारे दूसरे चैनल पर भी जिसको हमने यहाँ पे लिंक कर रखा है। तो ये लिंक आपके लिए जो छात्र YT Education पे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं। दोस्तों अब लेकर चलते हैं आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। थोड़ी देर पहले यहाँ पे पब्लिश कर दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये पीटी रिजल्ट उन छात्रों का जो कि सहायक उर्दू अनुवादक के लिए आवेदन किए थे। चलिए इसको देख लेते हैं यहाँ पे कितने छात्रों का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है फाइनली यहाँ पे। तो मैंने इसके Notification को डाउनलोड कर रखा है और यहाँ से आप चेक भी कर सकते हैं दोस्तों कि ये जो है आज के डेट में अपडेट किया गया है 10 जुलाई को। और आपको बता देना चाहते हैं यहाँ पर कि पद का नाम है सहायक उर्दू अनुवादक और ये 28 फरवरी को आयोजित हुआ था प्रारंभिक परीक्षा, जिसमें कि कुल 5322 अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा हेतु योग्य यहाँ पर चुना गया है। दोस्तों मुख्य परीक्षा हेतु योग्य पाए गए अभ्यर्थियों का अनुक्रम जो है यहाँ पर आरोही क्रम में दिया गया है। आप इसको अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। 5322 लोगों का रोल नंबर यहाँ पे है, तो यहाँ पे कैसे आप चेक करिएगा सबसे पहले चीज़ तो आपको देखिए यहाँ बता देता हूँ। और ये 10 जुलाई का अपडेट है, यानी कि कल शाम में इसको अपडेट किया गया है और आज इसको सुबह पब्लिश किया गया भाई 11 तारीख को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इस सेक्शन पे तो यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर लिखने को आएगा। तो अपना रोल नंबर यहाँ से जो है आप डाल सकती हैं और डाल सकते हैं जो भी छात्र हैं यहाँ पे, और यहाँ पर फाइंड पे क्लिक करके डालिएगा तो आपको अपना रोल नंबर तुरंत सर्च में मिल जाएगा।
अगर आपका सर्च में नहीं मिलता, आपको ऐसा लगता है कि आपका रिज़ल्ट होना चाहिए था, तो आप भी बिहार एसएससी आयोग जा सकते हैं, वहाँ पे आप कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, आपको ऐसा लगता है तो। अगर आपको लगता नहीं है कि आपका रिजल्ट हुआ होगा, नहीं हुआ होगा, या मेरिट से बाहर हैं, तो आप मत जाइएगा, टाइम वेस्टिंग है। वैसे भी बिहार एसएससी का ये कोई नया चीज़ हो नहीं रहा है यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पे ये देख सकते हैं 5322 लोगों का वैकेंसी का जो पीटी का रिजल्ट दिया गया है, उनके लिए अच्छी खबर है ये, और उनका रिजल्ट हुआ। अब वो अपने मेंस की परीक्षा की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं नीचे आने के बाद सबसे लास्ट में यहाँ पे एक अपडेट दिया गया, जिन छात्रों का यहाँ पे पीटी में यहाँ रिजल्ट हुआ है वो सहायक उर्दू अनुवादक का, तो उनको यहाँ पे बोला गया कि आप लोग लगातार अपना वेबसाइट जो है विजिट करते रहेंगे और उनका मुख्य परीक्षा का जो तिथि है वो जल्द ही सूचित कर दिया जाएगा। और अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि वे बिहार कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहेंगे और जो भी टंकन में भूल हुई है उसके लिए जिम्मेवार नहीं होगा आयोग, ये भी बात लिख दिया गया है। कल शाम को इसका अपडेट दिया गया है और ये अपडेट दोस्तों आज पब्लिश कर दिया गया है सुबह आपके वेबसाइट पर भी। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से इतना ही था जो कि मुझे आप तक साझा करना था। मिलते हैं अगले न्यूज़ अपडेट में नई वैकेंसी को लेकर, नए अपडेट को लेकर आपके लिए। जो भी डाउट आपका है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसके जवाब ज़रूर दिए जाएंगे। धन्यवाद।